आइए आज हम एक नए अध्याय की शुरुआत करते हैं और इस अध्याय का नाम है हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न। हाइड्रोकार्बन शब्द आपके लिए नया नहीं है, क्योंकि कक्षा नौवीं में आपने हाइड्रोकार्बन के विषय में कुछ प्रारंभिक जानकारी प्राप्त की है। आप जानते हैं कि ऐसे रासायनिक यौगिक जो कि केवल कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बने होते हैं, उन्हें हम हाइड्रोकार्बन कहते हैं। और इस अध्याय में हम हाइड्रोकार्बन तथा उनके कुछ व्युत्पन्न यानी कि हाइड्रोकार्बन से कुछ हाइड्रोजन परमाणु को विस्थापित कर देने यदि कुछ कुछ तत्वों के द्वारा, तो जो नए प्रकार के यौगिक बनते हैं उन्हें हम कहते हैं हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न। तो उन्हीं के विषय में अध्ययन करेंगे। अब बात आती है कि हम इन हाइड्रोकार्बन या हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्नों का अध्ययन क्यों करें। तो इनका महत्व आप इसी से समझ सकते हैं कि आप सुबह उठने के बाद से रात सोने के पहले तक आप जितनी वस्तुओं का उपयोग करते हैं उनमें से अधिकांश वस्तुएं हाइड्रोकार्बन के द्वारा ही निर्मित होती हैं। यदि आप सुबह उठकर ब्रश करते हैं तो आपके ब्रश का जो पदार्थ है वह हाइड्रोकार्बन ही है। यदि आप सुबह उठकर चाय पीते हैं तो उसके लिए यदि आप एलपीजी सिलेंडर का उपयोग करते हैं तो उसमें भरी हुई गैस प्रोपेन या ब्यूटेन होती है, जो कि हाइड्रोकार्बन ही है। यदि आप बायोगैस का इस्तेमाल करते हैं तो वह भी एक हाइड्रोकार्बन है जिसमें मुख्य रूप से मीथेन गैस होती है। यदि आप नहाने के लिए बाल्टी या मग का इस्तेमाल करते हैं तो वह भी हाइड्रोकार्बन से ही निर्मित है। आपका टिफिन बॉक्स या आपकी पानी की बोतल, यह भी हाइड्रोकार्बन पदार्थों से ही निर्मित है। इसके अलावा यदि आप स्कूल जाने के लिए साइकिल का इस्तेमाल करते हैं तो उसके सीट या जो मडगार्ड होते हैं वह भी हाइड्रोकार्बन पदार्थों से ही बने होते हैं। इसके अलावा यदि आप जाने के लिए टू व्हीलर या फिर ऑटो रिक्शा आदि का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें उपयोग होने वाला ईंधन यानी कि पेट्रोल और डीजल वो भी हाइड्रोकार्बन ही है। इसके अलावा जितने भी सामानों को कैरी करने के लिए यदि आप प्लास्टिक बैग, पॉलीथीन का उपयोग करते हैं तो वह भी हाइड्रोकार्बन है। इतना ही नहीं, इसके अलावा बहुत से पदार्थ जैसे कि मोम या फिर पेट्रोलियम जेली या फिर आप घरों में इस्तेमाल होने वाले जो नेप्थलीन बॉल्स होते हैं, ये सभी हाइड्रोकार्बन से निर्मित हैं। यदि हम सड़कों की बात करें तो सड़कों को बनाने के लिए जो कोल्टार उपयोग में लाया जाता है वह भी हाइड्रोकार्बन ही है। तो देखा आपने दैनिक जीवन में हाइड्रोकार्बन का कितना महत्व है और इसीलिए हाइड्रोकार्बन का अध्ययन करना हमारे लिए अति आवश्यक है। तो इस अध्याय में हम हाइड्रोकार्बन तथा उनके व्युत्पन्नों का अध्ययन करेंगे।
एक और बात, ये जो हाइड्रोकार्बन होते हैं इनकी कैलोरिफिक वैल्यू काफ़ी अधिक होती है और यही कारण है कि इनका उपयोग हम ईंधन के तौर पर कर पाते हैं। अब हम बात करते हैं, जैसे कि आपने जाना जो हाइड्रोकार्बन होते हैं या जो जिन्हें हम कार्बनिक पदार्थ के अंतर्गत जिनका अध्ययन करते हैं वो सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन से निर्मित हो, केवल हाइड्रोकार्बन हो यह जरूरी नहीं है। इसके अलावा इनमें अन्य तत्व भी उपस्थित होते हैं जैसे कि ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर या फिर हैलोजन। इनसे मिलकर बनने वाले रासायनिक पदार्थ भी कार्बनिक कंपाउंड के अंतर्गत ही आते हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए आप घर में शक्कर का इस्तेमाल करते हैं तो शक्कर में कार्बन, हाइड्रोजन के अलावा ऑक्सीजन भी उपस्थित होती है, क्योंकि इसका सूत्र होता है C twelve H twenty two O eleven. इसी तरह से यदि हम यूरिया की बात करें जिसका सूत्र है N H two C O N H two, तो यहाँ पर कार्बन, हाइड्रोजन के अलावा ऑक्सीजन और नाइट्रोजन भी उपस्थित है। इसी तरह से प्रोटीन, प्रोटीन को बनाने वाले जो मुख्य अवयवी घटक होते हैं एमिनो अम्ल, इनमें भी कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के अलावा नाइट्रोजन उपस्थित होती है। यदि हम बात करें क्लोरोफॉर्म की, तो यहाँ पर हम देखें कि ये कार्बन, हाइड्रोजन के अलावा इसमें हैलोजन यानी कि क्लोरीन उपस्थित होती है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं हाइड्रोकार्बन तो बहुत अधिक संख्या में है ही, उनसे उनके व्युत्पन्न यानी कि हाइड्रोकार्बन के हाइड्रोजन को किसी अन्य तत्व ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर या क्लोरीन से प्रतिस्थापित कर देने के पश्चात जो नए प्रकार के यौगिक बनते हैं उनकी संख्या भी बहुत अधिक है और ये सभी यौगिक हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। यदि हम बात करें कार्बनिक यौगिकों की, तो आपने देखा कार्बनिक यौगिकों की संख्या बहुत अधिक है। यदि हम स्वयं की बात करें तो हम भी कार्बन के यौगिकों से ही निर्मित हैं। हमारे शरीर का निर्माण भी कार्बन के यौगिकों से ही हुआ है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि कार्बन के यौगिकों का हमारे लिए काफी अधिक महत्व है। अब बात आती है कि कार्बन के यौगिकों की संख्या इतनी अधिक क्यों है, क्योंकि हम बता दें कि यदि हम कार्बन का प्रतिशत देखें तो वायुमंडल में कार्बन का प्रतिशत करीब शून्य दशमलव शून्य दो प्रतिशत है, जबकि भूपर्पटी में इसका प्रतिशत मात्र शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत ही होता है। लेकिन फिर भी कार्बन के यौगिकों की संख्या बहुत अधिक है। इसके पीछे कारण क्या है, यह हम इसी अध्याय के अंदर जानने की कोशिश करेंगे।
यहाँ पर हम बात करते हैं कार्बन के यौगिकों की संख्या की। तो हम बता दें, कार्बन के यौगिकों की संख्या कई मिलियन होती है। यदि हम आवर्त सारणी में देखें तो हमें पता है आवर्त सारणी में कुल 118 तत्व हैं, जिसमें से एक तत्व है कार्बन। लेकिन अकेले कार्बन के द्वारा निर्मित यौगिकों की संख्या अन्य बाकी बचे हुए शेष 117 तत्वों के द्वारा निर्मित यौगिकों की संख्या से भी अधिक होती है। तो यहाँ पर बात ये आई कि जब कार्बन के यौगिकों की संख्या इतनी अधिक है तो फिर इनके अध्ययन के लिए भी हमें रसायन विज्ञान की एक अलग शाखा बनानी होगी। और इसीलिए कार्बन के यौगिकों का अध्ययन करने के लिए रसायन विज्ञान की एक अलग शाखा बनाई गई है, जिसे हम कहते हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। ये जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री नाम दिया गया है, यह नाम भी विशेष रूप से ऑर्गेनिज्म शब्द से उत्पन्न हुआ है। ऑर्गेनिज्म यानी कि जैविक पदार्थ। और ये जो नाम दिया गया है इसके पीछे प्राचीन अवधारणा है। पहले ये माना जाता था कि कार्बन के कुछ मुख्य यौगिक जैसे कि शक्कर, स्टार्च या फिर यूरिया, ये सभी यौगिक इनका संश्लेषण केवल जैविक पदार्थों में ही हो सकता है, यानी कि जैविक जीवों में ही हो सकता है, जैसे कि जंतु या फिर पादप, क्योंकि इन जीवों में इन पदार्थों को संश्लेषित करने के लिए एक जीवन शक्ति पाई जाती है, एक वाइटल फोर्स पाया जाता है। और चूंकि बाहर ये जीवन शक्ति उपलब्ध नहीं है, इसलिए इन कार्बन के यौगिकों का संश्लेषण हम प्रयोगशाला में या जीवित जीवों के शरीर के बाहर नहीं कर सकते हैं। और इसी आधार पर चूंकि इन सारे पदार्थों का संश्लेषण जीवित जीवों में ऑर्गेनिज्म के भीतर होता है, इसीलिए इन सारे पदार्थों का अध्ययन करने वाली शाखा को जो नाम दिया गया वह था ऑर्गेनिक, यानी कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंतर्गत हम इन सभी पदार्थों का अध्ययन करते थे। और आज भी हम केवल कार्बाइड पदार्थों को छोड़ दें या फिर कार्बोनेटों को छोड़ दें, इनके अलावा बाकी के जितने भी कार्बन के कंपाउंड्स होते हैं, कार्बन के यौगिक हैं, उनके सभी का अध्ययन हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंतर्गत ही करते हैं। लेकिन सन 1828 में जर्मन वैज्ञानिक फ्रेडरिक वोलर ने अपने प्रयोग के द्वारा यह सिद्ध कर दिया कि इन कार्बनिक पदार्थों को जीव के बाहर भी बनाना संभव है, यानी कि प्रयोगशाला में सम-, बनाना संभव है। और इसके लिए उन्होंने एक अकार्बनिक पदार्थ अमोनियम साइनेट लिया और अमोनियम साइनेट जिसका सूत्र होता है NH4CN, इस अ-, अकार्बनिक पदार्थ की सहायता से उन्होंने कार्बनिक पदार्थ यूरिया यानी कि NH2 का संश्लेषण किया और इस तरह से इस संश्लेषण के के द्वारा उन्होंने यह सिद्ध कर दिया कि इन कार्बनिक पदार्थों के संश्लेषण के लिए किसी भी वाइटल फोर्स यानी कि जैव जीवन शक्ति या जैव शक्ति की आवश्यकता नहीं है। इन्हें विशेष परिस्थितियों में प्रयोगशाला में निर्मित किया जा सकता है और इस तरह से किसी अकार्बनिक पदार्थ के द्वारा निर्मित होने वाला यूरिया एक प्रथम कार्बनिक पदार्थ था और इसीलिए यूरिया के संश्लेषण का श्रेय भी फ्रेडरिक वोलर को दिया जाता है। लेकिन अभी भी हम विभिन्न कार्बनिक पदार्थों की यदि बात करें तो कार्बाइड तथा कार्बोनेट पदार्थों को छोड़कर शेष सभी कार्बनिक पदार्थों का अध्ययन अभी भी हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंतर्गत ही करते हैं। आइए अब हम ये जानने का कोशिश करते हैं कि कार्बन के इतने अधिक यौगिक होने के पीछे कारण क्या है, कार्बन के वे कौन-कौन से गुण हैं जिसकी वजह से इसके यौगिकों की संख्या कई मिलियन होती है। तो यहाँ पर हम देखें कि कार्बन के दो मुख्य गुण हैं, या हम ये कह सकते हैं ऐसे दो मुख्य कारक हैं जिनकी वजह से कार्बन के यौगिकों की संख्या बहुत ज़्यादा है। इसमें से पहला कारक है कार्बन का श्रृंखला बनाने का गुण, इसकी कैटेनेशन की प्रॉपर्टी, और दूसरा गुण होता है कार्बन की चतुः संयोजकता या इसकी सर्वतोमुखी इसका गुण। तो पहला हम देखें श्रृंखलन का गुण। कार्बन में दूसरे अन्य कार्बन परमाणुओं के साथ आबंधित होकर लंबी श्रृंखला बनाने का गुण पाया जाता है और ये जो गुण है इसे हम श्रृंखलन का गुण या कैटेनेशन प्रॉपर्टी कहते हैं, जिसमें कि कार्बन दूसरे कार्बन के साथ जुड़कर कई लंबी श्रृंखला बना सकते हैं और इसके फलस्वरूप हमें बहुत सारे अणुओं प्राप्त होते हैं। अब यहाँ पर जो ये श्रृंखला बनती है, जैसे कि हम उदाहरण ले सकते हैं मीथेन जिसमें कि एक ही कार्बन है, यदि हम एथेन लें तो इसमें हम देख सकते हैं दो कार्बन है। इसी तरह से जब तीन कार्बन आपस में जुड़ जाते हैं तो ये जो संरचना बनेगी इसे हम प्रोपेन कहते हैं। इसी तरह से चार कार्बन एक ही श्रृंखला में जुड़ जाएं तो इसे हम ब्यूटेन कहते हैं। इसी तरह से पेंटेन, हेक्सेन से लेकर अनगिनत यहाँ पर कार्बनिक यौगिक की श्रृंखला हमें प्राप्त हो जाती है, यानी कि इतने अधिक अणुओं की संख्या हमें प्राप्त हो जाती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं जितने भी कार्बन हैं वो सब एक सीधी श्रृंखला में जुड़े हुए हैं। ऐसा नहीं है, कार्बन की कई शाखित श्रृंखलाएं वाले यौगिक भी पाए जाते हैं। उदाहरण के लिए हम ब्यूटेन की बात करें तो ब्यूटेन का सूत्र होता है C four H ten.
और यदि हम इसकी संरचना बनाने देखें तो यहाँ पर हम चार कार्बन को एक सीधी श्रृंखला में रख सकते हैं और बाकी की इनकी संयोजकता, जो शेष संयोजकता है, उसे हम हाइड्रोजन के द्वारा पूरी करते हैं, जिसके फलस्वरूप हमें सीधी श्रृंखला वाली एक संरचना प्राप्त होती है। इन्हीं चार कार्बन से हम एक शाखित श्रृंखला भी बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम तीन कार्बन को एक सीधी श्रृंखला के रूप में रखते हैं और जो चौथा कार्बन है उसे हम बीच वाले कार्बन के साथ जोड़कर एक शाखा बना देते हैं और बाकी की सभी संयोजकता को हाइड्रोजन के द्वारा पूरी करते हैं। तो यहाँ पर भी हमें ये जो संरचना प्राप्त होती है उसमें जो कार्बन और हाइड्रोजन की संख्या है वह पहले प्राप्त जो सीधी श्रृंखला वाला ब्यूटेन है उसके समान ही है, यानी कि इन दोनों ही यौगिकों के अणुसूत्र बिल्कुल समान है, दोनों में ही चार कार्बन और दस हाइड्रोजन है, लेकिन इनकी संरचना एक दूसरे से बिल्कुल भिन्न है। तो समान अणुसूत्र होकर भी इनकी संरचना भिन्न होती है, जिसकी वजह से इनके गुण भी एक दूसरे से भिन्न हो जाते हैं और इस तरह से हमें नए-नए प्रकार के यौगिक प्राप्त होते हैं। इसके अलावा ये कार्बन परमाणु आपस में वलय के रूप में भी व्यवस्थित हो सकते हैं। यहाँ पर हम एक और उदाहरण देखते हैं। यहाँ पर है छह कार्बन वाला एक कार्बनिक यौगिक जिसका सूत्र है सी सिक्स एच ट्वेल्व। यहाँ पर यदि हम सभी छह कार्बन को एक वलय के रूप में व्यवस्थित कर दें और बाकी बची इनकी संयोजकताओं को हाइड्रोजन के द्वारा पूरा कर दें तो आप देख सकते हैं हमें एक वलय वाली कार्बनिक यौगिक की संरचना प्राप्त होती है, एक रिंग स्ट्रक्चर प्राप्त होता है। और यह जो यौगिक तैयार होता है इसे हम कहते हैं, क्योंकि इसमें एक रिंग उपस्थित होती है, इसे हम साइक्लोहेक्सेन कहते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि कार्बन दूसरे अन्य कार्बन परमाणुओं के साथ आबंधित होते हैं और इनके आबंधित होने का तरीका श्रृंखला के रूप में, शाखित श्रृंखला के रूप में या वलय के रूप में हो सकता है और हर बार हम एक नया यौगिक प्राप्त होता है। इतना ही नहीं, हमारे पास ऐसे भी यौगिक उपलब्ध हैं जिसमें कार्बन कार्बन के बीच एकल बंध के अलावा कार्बन कार्बन के बीच द्विबंध और त्रिबंध भी उपस्थित होते हैं और इसके आधार पर भी हम कार्बनिक यौगिकों को पृथक-पृथक या वर्गीकृत कर सकते हैं। जैसे कि जितने भी कार्बन के यौगिक हों जिनमें कि कार्बन कार्बन के बीच एकल बंध पाया जाता है, उन सभी कार्बनिक यौगिकों को हम एक साथ संतृप्त कार्बनिक यौगिक कहते हैं और इन्हें एक साथ सामान्य नाम दिया जाता है एल्केन। और चूंकि इनमें सभी में एकल बंध से ये आबंधित होते हैं, इसलिए ये बहुत कम अभिक्रियाशील होते हैं। जैसे कि हम यहाँ उदाहरण ले सकते हैं मीथेन, एथेन, प्रोपेन या फिर ब्यूटेन का।
दूसरी ओर यदि ऐसा कार्बनिक यौगिक है जिसमें कि कार्बन कार्बन परमाणुओं के मध्य द्विबंध उपस्थित हो, तो ऐसे कार्बनिक यौगिकों को सामूहिक रूप से हम एल्कीन कहते हैं। और चूंकि इनके बीच द्विबंध उपस्थित होता है इसलिए ये काफी अभिक्रियाशील होते हैं। जैसे हम यहाँ पर उदाहरण ले सकते हैं एथीन का। एथीन का अणुसूत्र होता है सी टू एच फोर, यानी कि यहाँ पर कार्बन कार्बन यदि एक सिंगल बंध बना दें तो हमारे पास चार हाइड्रोजन हैं जो कि दोनों कार्बन से जुड़कर इनकी बाकी की दो संयोजकता को पूरी कर देते हैं, लेकिन कार्बन कार्बन के बीच की एक संयोजकता अभी भी अधूरी है और इस यह तभी पूरी हो सकती है जब कार्बन कार्बन आपस में मिलकर एक द्विबंध का निर्माण करें। तो इस तरह से एथीन का सूत्र हो जाता है सी एच टू द्विबंध सी एच टू। इसी तरह से जब कार्बन कार्बन के बीच तीन बंध त्रिबंध उपस्थित होते हैं, ट्रिपल बॉन्ड उपस्थित होते हैं, तो ऐसे कार्बनिक कंपाउंड भी असंतृप्त कार्बनिक कंपाउंड के अंतर्गत आते हैं और इन्हें सामूहिक रूप से हम एल्काइन कहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर उदाहरण ले रहे हैं सी टू एच टू का, जो कि एसिटिलीन का अणुसूत्र है। यहाँ पर भी हम देखें कार्बन कार्बन के बीच एकल बंध बना देने के पश्चात जो हमारे पास दो हाइड्रोजन हैं वो दो कार्बन से जुड़ जाते हैं, लेकिन इस स्थिति में भी कार्बन, प्रत्येक कार्बन की दो दो संयोजकताएं अभी अधूरी हैं और ये तभी पूरी होंगी जब कार्बन कार्बन आपस में त्रिबंध का निर्माण करें। और इस तरह से एसिटिलीन का जो, अ, अ, संरचना प्राप्त होती है वो हो जाती है C H triple bond C H. तो इस तरह से हम देखते हैं कि जितने भी कार्बनिक कंपाउंड हैं उनमें जो एकल बंध वाले कार्बनिक कंपाउंड हैं वो संतृप्त होते हैं और अपेक्षाकृत कम अभिक्रियाशील होते हैं, जबकि द्विबंध और त्रिबंध वाले कार्बनिक कंपाउंड, अ, असंतृप्त कार्बनिक कंपाउंड के अंतर्गत आते हैं और असंतृप्तता होने की वजह से इनमें, अ, इनकी अभिक्रियाशीलता काफी अधिक होती है। इस तरह से हम देखते हैं कि कार्बनिक यौगिकों में विविधता देखने को मिलती है। ऐसा नहीं है कि कार्बन में ही श्रृंखलन का गुण पाया जाता है। कार्बन के, कार्बन समूह में आने वाले अन्य, अ, तत्व हैं, जैसे कि हम सिलिकॉन की बात करें, उसमें भी श्रृंखलन का गुण पाया जाता है। अ, सिलिकॉन भी हाइड्रोजन के साथ मिलकर, अ, श्रृंखलन, अ, सर-, संरचना बनाते हैं, लेकिन इनकी जो श्रृंखला है वह सात से आठ परमाणुओं के बाद समाप्त हो जाती है। उनमें कार्बन जैसी लंबी श्रृंखला बनाने का गुण नहीं पाया जाता और इसीलिए कार्बन कार्बन का जो श्रृंखलन गुण है वो काफी अद्वितीय माना जाता है। साथ ही साथ हम यह भी बता दें कि कार्बन कार्बन के बीच जो बंध बनता है वो काफी प्रबल बंध होता है, काफी मजबूत बंध होता है।
और इसीलिए जितने भी कार्बनिक यौगिक हैं वो सभी काफ़ी स्थायी भी होते हैं। इनके स्थायित्व का एक और कारण है, वो है कार्बन परमाणु का आकार छोटा होना। क्योंकि कार्बन परमाणु की साइज छोटी होती है, इसलिए कार्बन कार्बन के बीच जो सहसंयोजक बंध बनता है तो सहसंयोजित इलेक्ट्रॉन जोड़ा नाभिक से मजबूती से बंधा रहता है, क्योंकि वो नाभिक के पास होता है और इसी वजह से कार्बन कार्बन के बीच जो सहसंयोजक बंध होता है वो काफ़ी प्रबल मजबूत होता है और कार्बनिक यौगिक इसीलिए काफ़ी स्थायी होते हैं। दूसरी, अब हम बात करते हैं कार्बन की जो दूसरी महत्वपूर्ण गुण है वह है इसकी चतुःसंयोजकता। ये तो हमने देखा हाइड्रोकार्बन में कि कार्बन दूसरे कार्बन परमाणु के साथ अथवा हाइड्रोजन के साथ बंध बनाकर बहुत सारे कार्बनिक यौगिकों का निर्माण करते हैं, जिन्हें हम हाइड्रोकार्बन कहते हैं। लेकिन कार्बन काफी फ्रेंडली स्वभाव का तत्व होता है। यह केवल कार्बन हाइड्रोजन ही नहीं, इसके अलावा जैसे कि हमने पहले ही बताया था, ये ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर, हैलोजन आदि के साथ भी बंधुता रखता है और इसीलिए यह कार्बन हाइड्रोजन के अलावा अन्य तत्वों नाइट्रोजन, सल्फर, क्लोरीन आदि तत्वों के साथ मिलकर भी कार्बनिक यौगिकों का निर्माण करता है। और ये जो कार्बनिक यौगिक बनते हैं वो इसीलिए क्योंकि ये कार्बनिक यौगिक हाइड्रोकार्बन में से एक हाइड्रोजन को विस्थापित करके उनका स्थान लेकर बनते हैं और इसीलिए ऐसे यौगिकों को हम हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न कहते हैं। तो इस अध्याय के अंतर्गत हम इन्हीं हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न यौगिकों का अध्ययन करने वाले हैं। अब यहाँ पर हम बता दें कि आखिर हाइड्रोकार्बन में से हाइड्रोजन किस प्रकार से विस्थापित होता है और इससे जो नए तत्व जुड़ते हैं वो किस प्रकार से जुड़ते हैं। जैसा कि हम जानते हैं, यदि हम एल्केन की बात करें तो एल्केन का सामान्य सूत्र होता है आर एच, इसे हम सामान्य रूप से लिखते हैं आर एच। और ये इस एल्केन में से जब एक हाइड्रोजन हट जाता है तो जो बचा हुआ भाग होता है उसे हम कहते हैं एल्किल मूलक। उदाहरण के लिए यदि हमारे पास मीथेन है तो यहाँ पर मीथेन सी एच फोर, यदि सी एच फोर में से एक हाइड्रोजन विस्थापित हो जाए तो शेष भाग बचता है सी एच थ्री और उसके साथ हम एक एकल लाइन जोड़कर लिखते हैं जो कि इसकी मुक्त संयोजकता को दर्शाती है। तो इस तरह से बचा हुआ भाग मूलक कहलाएगा। क्योंकि ये मीथेन से एक हाइड्रोजन विस्थापित होने के पश्चात बना है, इसलिए हम इसे मेथिल मूलक कहते हैं।
इसके बाद इसी तरह से हम देखें, यदि एथेन है जिसका सूत्र होता है C two H six, यदि इसमें से भी एक हाइड्रोजन विस्थापित हो जाता है तो शेष बचा हुआ जो मूलक या रेडिकल है वह कहलाता है इथाइल मूलक। और इस तरह से ये जो मूलक बचे हैं इनमें से कोई भी अन्य तत्व ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर, हैलोजन आदि जुड़ सकते हैं या इसी तरह के कोई समूह इनसे आकर जुड़ सकते हैं और जुड़कर एक नए यौगिकों का निर्माण करते हैं। और चूंकि ये हाइड्रोकार्बन में से हाइड्रोजन को विस्थापित करके किसी नए परमाणु या नए समूह के जुड़ने से बने यौगिक होते हैं, इसलिए हम इन्हें हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न कहते हैं। और ये जो परमाणु है जिन्हें हम ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, सल्फर या हैलोजन कह रहे हैं, ये सभी परमाणु विषम परमाणु कहलाते हैं। ये विषम परमाणु अकेले भी उपस्थित हो सकते हैं या फिर ये समूह के रूप में भी उपस्थित हो सकते हैं। और जब ये समूह के रूप में एक छोटे रूप, रूप में उपस्थित होते हैं तो इन समूहों को हम प्रकार्यात्मक समूह या फंक्शनल ग्रुप कहते हैं। और इसे फंक्शनल ग्रुप इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जो तत्व जब इसी किसी हाइड्रोकार्बन में उपस्थित होते हैं तो ये उसके सारे विशिष्ट गुणों का निर्धारण करते हैं। यानी कि अब किसी विषम परमाणु के उपस्थित होने से जो हाइड्रोकार्बन का गुण है वह उसके कार्बन हाइड्रोजन की लंबी श्रृंखला या फिर उसकी प्रकृति पर निर्भर नहीं करता, बल्कि इस विषम परमाणु या फिर प्रकार्यात्मक समूह पर निर्भर करता है और इसीलिए इन्हें हम क्रियात्मक समूह या फंक्शनल ग्रुप कहते हैं। तो आइए अब हम कुछ ऐसे ही महत्वपूर्ण विषम परमाणु या प्रकार्यात्मक समूह के विषय में जानते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं विषम परमाणु हैलोजन। विषम परमाणु क्लोरीन, ब्रोमीन, यदि यह उपस्थित होंगे किसी कार्बनिक यौगिक में तो जो कार्बनिक यौगिक होता है उसे हम कहते हैं हेलो एल्केन। और यहाँ पर हम देखें, यदि मान लीजिए हमारे पास कार्बनिक यौगिक है मीथेन और इसमें से एक हाइड्रोजन विस्थापित होने के पश्चात इसमें जो विषम परमाणु है वह Cl जुड़ गया है, तो इस तरह से यह एक प्रकार का हेलो एल्केन यौगिक बना और इसका नाम होगा क्लोरोमेथेन। यहाँ पर क्लोरो एक विषम परमाणु है तथा जो एल्किल मूलक है वह मेथेन से बना हुआ है, इसलिए इसे हम कहेंगे क्लोरोमेथेन।
और यहाँ पर यदि हम प्रकार्यात्मक समूह को दर्शाएं तो उसे हम इस तरह से दर्शाएंगे, एक सिंगल लाइन और उसके पश्चात Cl। यदि ये कोई ब्रोमो समूह है तो उसे हम सिंगल लाइन उसके पश्चात Br लिखकर दर्शाते हैं। यहाँ पर जो सिंगल लाइन है वह इसकी एक मुक्त संयोजकता को दर्शाती है। इसी तरह से विषम परमाणु ऑक्सीजन, विषम परमाणु किसी हाइड्रोकार्बन में जब उपस्थित होता है तो वह कई प्रकार से उपस्थित हो सकता है या कई समूहों के रूप में उपस्थित हो सकते हैं। उदाहरण के लिए यहाँ पर हम समूह का नाम लेते हैं अल्कोहल, या इससे जो यौगिक होंगे वो होते हैं अल्कोहल। और अल्कोहल में जब ऑक्सीजन उपस्थित होता है तो यह प्रकार्यात्मक समूह OH के रूप में उपस्थित होते हैं, जिसे हम हाइड्रोक्सिल समूह कहते हैं। दूसरा, यह विषम परमाणु ऑक्सीजन एक दूसरे समूह एल्डिहाइड समूह के रूप में भी उपस्थित हो सकता है और जिसे हम सूत्र के रूप में इस तरह लिखेंगे, पहले एक सिंगल लाइन, फिर कार्बन, कार्बन से जुड़ा हुआ होगा एक और हाइड्रोजन और कार्बन से डबल बॉन्ड के द्वारा जुड़ा होगा ऑक्सीजन, और सामान्य रूप से हम इसे सी एच ओ समूह के रूप में लिखते हैं और यह समूह कहलाता है एल्डिहाइड समूह। इसी तरह से यह विषम परमाणु ऑक्सीजन कीटोनिक समूह के रूप में भी उपस्थित हो सकता है, जिसे हम सूत्र के रूप में इस तरह लिखेंगे। यहाँ पर हम दो सिंगल लाइन पहले लिखते हैं, उसके बाद कार्बन और कार्बन के द्वारा द्विबंध से जुड़े हुआ ऑक्सीजन। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कार्बन की दो संयोजकता यानी कि कीटोनिक समूह में कार्बन की दो मुक्त संयोजकताएं होती हैं। इसके बाद हम देख रहे हैं कार्बोक्सिलिक समूह। कार्बोक्सिलिक समूह को यदि हम सूत्र के रूप में लिखें तो यहाँ पर भी एक सिंगल लाइन, फिर कार्बन, कार्बन से द्विबंध के द्वारा जुड़ा होगा एक ऑक्सीजन और कार्बन के साथ जुड़ा होगा एक OH समूह। तो इस तरह से कार्बोक्सिलिक समूह की संरचना बनती है। ये सभी समूह क्रियात्मक समूह या प्रकार्यात्मक समूह कहलाते हैं और जब ये किसी कार्बनिक यौगिक में उपस्थित होते हैं तो उसके, उसको विशिष्ट गुण प्रदान करते हैं। साथ ही साथ उसके सारे रासायनिक गुणों का निर्धारण इन्हीं प्रकार्यात्मक समूहों के द्वारा होता है और इसीलिए हम इन्हें फंक्शनल ग्रुप या प्रकार्यात्मक समूह कहते हैं। और इस तरह से ये विषम परमाणु या प्रकार्यात्मक समूह जिस भी कार्बनिक यौगिक में उपस्थित होते हैं उसे एक विशेष गुण, विशिष्ट गुण प्रदान करते हैं और ये जो गुण होता है वह कार्बन श्रृंखला की लंबाई अथवा उसकी प्रकृति पर निर्भर नहीं करता है, यह केवल और केवल इन विशेष समूहों पर निर्भर करता है। तो इस तरह से हम इन क्रियात्मक समूह या फंक्शनल ग्रुप को इस प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं।
किन्हीं परमाणु तथा परमाणुओं का वह समूह जो कि एल्किल समूह से जुड़कर कार्बनिक यौगिक के व्यवहार या विशिष्ट व्यवहार को दर्शाता है, साथ ही साथ उस कार्बनिक यौगिक के रासायनिक गुणों का निर्धारण करता है, क्रियात्मक समूह या फंक्शनल ग्रुप कहलाता है। तो इस अध्याय में आगे हम इन्हीं फंक्शनल ग्रुप या क्रियात्मक समूह से युक्त कार्बनिक यौगिकों का अध्ययन करेंगे। आपने देखा कि यदि हम हाइड्रोकार्बन श्रृंखला के किसी एक हाइड्रोजन को किसी क्रियात्मक समूह के द्वारा प्रतिस्थापित कर देते हैं तो हमें एक नया कार्बनिक कंपाउंड प्राप्त हो जाता है, जिसके गुण उस क्रियात्मक समूह के द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। उदाहरण के लिए यदि हम किसी कार्बन श्रृंखला के एक हाइड्रोजन को अल्कोहलिक समूह या हाइड्रोक्सिल समूह के द्वारा प्रतिस्थापित करें तो हमें इस तरह से विभिन्न कार्बनिक कंपाउंड की एक श्रृंखला प्राप्त होगी। यदि हम एक कार्बन वाले हाइड्रोकार्बन से के एक हाइड्रोजन को हाइड्रोक्सिल समूह से प्रतिस्थापित करते हैं तो हमें जो सूत्र या कंपाउंड प्राप्त होगा वो होगा C H three O H. इसी तरह से दो कार्बन वाली श्रृंखला में से हाइड्रोजन को हाइड्रोक्सिल समूह के द्वारा प्रतिस्थापित करें तो हमें एक नया यौगिक प्राप्त होगा जिसका सूत्र होगा C two H five O H. और इसी तरह से अगला जो कंपाउंड होगा इसमें होगा वह C three H seven O H, फिर अगला होगा C four H nine O H और इस तरह से एक लंबी श्रृंखला तैयार हो जाएगी। यहाँ पर इन सभी रासायनिक कंपाउंड्स को देखने से हमें स्पष्ट होता है कि इन सभी रासायनिक कंपाउंड्स में एक ही क्रियात्मक समूह है और हम जानते हैं कि ये क्रियात्मक समूह किसी भी रासायनिक यौगिक या कार्बनिक यौगिक के रासायनिक गुणों का निर्धारण करते हैं और इसलिए इन सभी श्रेणी के सभी सदस्यों के रासायनिक गुण एक जैसे होंगे और इसीलिए इन सभी कार्बनिक यौगिकों को जिनमें कि समान क्रियात्मक समूह उपलब्ध उपस्थित होते हैं उन सभी को एक साथ हम सजातीय श्रेणी कहते हैं। जैसे कि हाइड्रोकार्बन वाले अध्याय में आपने पढ़ा था एल्केन श्रेणी, एल्कीन श्रेणी और एल्काइन श्रेणी। उसी तरह से जब हाइड्रोकार्बन के किसी हाइड्रोजन को हम किसी क्रियात्मक समूह से प्रतिस्थापित करते हैं तो हमें एक नई प्रकार की श्रेणी प्राप्त होती है, जैसे कि अल्कोहल श्रेणी, एल्डिहाइड श्रेणी या कार्बोक्सिलिक अम्लों की श्रेणी। यहाँ पर हम देखें कि इस तरह से जो कार्बनिक यौगिकों की समान क्रियात्मक समूह वाले कार्बनिक यौगिकों की जो श्रेणी प्राप्त होती है उसकी अपनी एक विशेषता होती है।
उदाहरण के लिए हम यहाँ पर अल्कोहल श्रेणी की बात करते हैं। यदि हम अल्कोहल श्रेणी में ऊपर से नीचे की तरफ चलें, या हम कह सकते हैं कि यदि हम कार्बन श्रृंखला के आगे की तरफ बढ़ते हैं तो जैसे जैसे कार्बन की संख्या बढ़ती जाती है इनका आणविक द्रव्यमान भी बढ़ता जाता है। और हम जानते हैं कि किसी भी यौगिक के आणविक द्रव्यमान बढ़ने के साथ-साथ उसके भौतिक गुणों में परिवर्तन होता है। तो इस तरह से यहाँ पर यदि हम आ, किसी सजातीय श्रेणी में द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान के आधार पर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर उनके भौतिक गुणों में क्रमिकता देखने को मिलती है, क्योंकि जैसे जैसे अणुभार में वृद्धि होती जाती है इनके कुछ भौतिक गुण जैसे कि गलनांक, क्वथनांक आदि में परिवर्तन होता जाता है। लेकिन इनके रासायनिक गुण लगभग एक जैसे होते हैं क्योंकि इनके क्रियात्मक समूह एक दूसरे के समान हैं। इसी तरह से इस जो सजातीय श्रेणी है वहाँ पर हम देखें कि यदि हम एल्केन श्रेणी की बात करें तो यदि एल्केन श्रेणी का पहला सदस्य होता है सी एच फोर और उसका अगला सदस्य होता है सी टू एच सिक्स, और यदि हम इन दोनों श्रेणियों में अंतर देखें तो आपको क्या अंतर दिखाई देता है? आप देख सकते हैं कि इसमें एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का अंतर है, यानी कि श्रेणी के क्रमागत सदस्यों में एक सी एच टू का अंतर होता है। और यदि हम इनके द्रव्यमान की बात करें तो कार्बन का द्रव्यमान 12 यूनिट और जुड़े हुए दो हाइड्रोजन का द्रव्यमान दो यूनिट, यानी कि कुल 14 यूनिट। यानी कि हम कह सकते हैं कि सजातीय श्रेणी के क्रमागत सदस्यों के मध्य एक सी एच टू या फिर 14 यूनिट का अंतर पाया जाता है। तो क्या यह अंतर एल्केन, एल्कीन, एल्काइन ये सभी श्रेणियों में देखने को मिलता है? इसे भी हम देखते हैं। यहाँ पर है हमारे पास अल्कोहल श्रेणी और अल्कोहल श्रेणी का प्रथम सदस्य है सी एच थ्री ओ एच यानी कि मेथेनॉल और उसका अगला सदस्य है सी टू एच फाइव ओ एच यानी कि एथेनॉल। तो क्या इनमें भी यही अंतर देखने को मिलता है? आप देख सकते हैं कि इन दो यौगिकों के मध्य भी एक कार्बन और दो हाइड्रोजन यानी कि सी एच टू का अंतर है और द्रव्यमान की दृष्टि से 14 यूनिट का अंतर है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि सजातीय श्रेणी में क्रमागत यौगिकों के मध्य समान अंतर पाया जाता है और इस तरह से इनके भौतिक गुणों में क्रमिकता देखने को मिलती है और साथ ही साथ इनके रासायनिक गुण लगभग समान होते हैं। और चूँकि इनके रासायनिक गुण लगभग समान होते हैं इसीलिए इन्हें सामान्य, किसी सामान्य रासायनिक विधि के द्वारा बनाया भी जा सकता है। यह है सजातीय श्रेणी की विशेषता।
बच्चों, जैसे कि आप जान चुके हैं, जब किसी एल्किल मूलक के साथ OH समूह जुड़ा होता है तो इसे हम इस प्रकार बने यौगिक को हम अल्कोहल कहते हैं और इस अल्कोहल में OH समूह ही उसके रासायनिक गुणों हेतु जिम्मेदार होता है। तो अब आप ये कहोगे कि NaOH में भी तो OH समूह होता है, तो क्या ये भी अल्कोहल है? तो चलिए आज हम NaOH में जुड़े हुए OH समूह और अल्कोहल के OH समूह की प्रकृति की जांच कर लेते हैं। तो चलिए इसके लिए हम NaOH का विलयन लेते हैं और एथिल अल्कोहल यानी कि C2H5OH का विलयन लेते हैं और इसकी प्रकृति की जांच करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम नीला लिटमस पेपर लेते हैं और इसे NaOH विलयन में डालकर देखते हैं। देखिए, नीले लिटमस पेपर के रंग में परिवर्तन नहीं हुआ। अब हम इसमें लाल लिटमस पेपर डालकर देख लेते हैं। देखिए, लाल लिटमस पेपर का रंग नीला हो गया, जो ये दर्शाता है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड क्षारीय है। अब हम नीले लिटमस पेपर को एथिल अल्कोहल में डालकर देखते हैं। देखिए, इसके रंग में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। अब हम लाल लिटमस पेपर को एथिल अल्कोहल में डालकर देखते हैं। देखिए, लाल लिटमस पेपर के रंग में भी कोई परिवर्तन नहीं हुआ। इसका मतलब कि एथिल अल्कोहल ना तो अम्लीय है और ना ही क्षारीय है। तो चलिए अब हम दोनों के पीएच की जांच कर लेते हैं। सबसे पहले हम NaOH के पीएच की जांच करते हैं। ये नीला हो गया। अब हम इसको कलर बार से मैच करते हैं। देखिए, ये दिखाता है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन का पीएच मान 14 है। अब हम एथिल अल्कोहल के पीएच की भी जांच करते हैं। देखिए बच्चों, इसे पीएच बार से मिलाने से पता चल रहा है कि एथिल अल्कोहल के विलयन का पीएच मान सात है, जो कि दर्शाता है कि यह उदासीन है। तो बच्चों, इस परीक्षण से हमें ये पता चलता है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड के OH समूह और एथिल अल्कोहल के OH समूह की प्रकृति एक जैसी नहीं है।
क्योंकि सोडियम हाइड्रोक्साइड ने क्षारीयता का गुण प्रदर्शित किया, इसका तात्पर्य यह है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में OH समूह आयनिक बंध के रूप में मौजूद है, जबकि एथिल अल्कोहल में OH समूह सहसंयोजक बंध के रूप में मौजूद है। और चूंकि एथिल अल्कोहल एक कार्बनिक यौगिक है, अतः इसमें OH समूह क्रियात्मक समूह के रूप में मौजूद है।